कश्मीर के Akhnoor से बड़ी खबर सामने आ रही है। Akhnoor में सेना की गाड़ी पर फायरिंग की गई। जोग्वान इलाके में संदिग्ध आतंकियों ने ये फायरिंग की है। इलाके में बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। तो देखिए, लगातार Jammu Kashmir में आतंकवादी जिस तरीके से यहाँ पर अपने मंसूबों को अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बाद लगातार इन पर रोकथाम के लिए कड़े प्रयास भी सेना द्वारा किए जा रहे हैं। अब एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ पर Akhnoor से बड़ी खबर ये निकलकर सामने आई है। Akhnoor में सेना की गाड़ी पर फायरिंग की गई है। Jammu Kashmir के Akhnoor से बड़ी खबर, जोग्वान इलाके में संदिग्धों ने ये फायरिंग की है। इलाके में बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान जो है वो शुरू कर दिया गया है। बड़ा सवाल यहाँ पर यही है कि आखिरकार क्या ऐसा कारण है जिसके चलते अब ऐसी घटनाएँ लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से आतंकियों द्वारा चुनाव के वक्त पर ऐसी घटनाएँ सामने आ रही थी, उस वक्त पर अंदाजा ये लगाया जा रहा था कि यहाँ पर माहौल खराब करने की पूरी कोशिश की जा रही है ताकि लोग जो है वोटिंग के लिए घर से बाहर ना निकले और एक खौफ का माहौल जो है वो देखा जाए। लेकिन वहां पर ये लोग नाकाम रहे थे। आतंकियों ने लगातार मुंहतोड़ जवाब इन आतंकियों, पुलिस बल ने लगातार मुंहतोड़ जवाब इन आतंकियों को दिया था। लेकिन अब एक बार फिर से ये आतंकी सिर उठा रहे हैं और लगातार ऐसे घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। बता दें कि कश्मीर में काफी लंबे अरसे से ऐसी घटनाएं सामने नहीं आ रही थी। जम्मू जम्मू को इन्होंने निशाना बनाया था, हुआ था, लेकिन अब कश्मीर में भी ऐसी घटनाएं निकलकर सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो एलओसी के उस पार भी अब भी कुछ आतंकी घुसपैठ की कोशिश के लिए बैठे हुए हैं। अधिक अपडेट के लिए हमारे सहयोगी अजय हमारे साथ जुड़ गए। अजय, Akhnoor में सेना की गाड़ी पर फायरिंग की गई है, जिसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से फायरिंग की गई है, कैसे ये पूरा घटनाक्रम हुआ है, इसको विस्तार से जरा समझाइएगा।
देखिए, मैं आपको बता दूँ कि इस समय India News जो है वो बट्टल इलाके में पहुँचा है और ये वही बट्टल इलाका है जहाँ कुछ साल पहले भी आतंकियों ने एक ग्रिफ पे आ, के कैंप पर हमला किया था और आज एक बार फिर से सेना के काफिले पर हमला करके आतंकियों ने नुकसान पहुँचाने की कोशिश की है। ये तस्वीरें आप देखेंगे, ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें यहाँ ग्राउंड जीरो से हैं और आ, बट्टल क्योंकि जहाँ पे मुठभेड़ चल रही, मैं आपको वो लोकेशन लाइव नहीं दिखा सकता, मगर ठीक पीछे जो है आप देखेंगे कि इस तरीके से सुरक्षा बलों ने मोर्चा संभाला हुआ है और इस चीज को सुनिश्चित किया जा रहा है कि कैसे भी ये आतंकी जो हैं वो आगे जो हैं वो यहाँ से भागने ना पाए, क्योंकि जो जानकारी है सुबह सात बजे का वक्त था जब ये आतंकी इस इलाके में पहुँचे और इन आतंकियों ने आकर पहले वहां पर कुछ स्कूली बच्चे जब मंदिर में माथा टेकने पहुँचे, क्योंकि एक मंदिर में छुपे हुए थे, जैसे ही आतंकी मंदिर में पहुँचे उसके बाद कुछ बच्चे वहां पे माथा टेकने के लिए पहुँचे तो इन आतंकियों ने उन बच्चों को काफी देर वहां रोके रखा, उनसे कुछ पूछताछ की। आपको बताऊं कि ये भी एक सबसे बड़ी आ, कहीं आ, ये कहा जाए कि एक आ, परेशानी हो सकती कि अगर, अगर उन बच्चों को होस्टेज बनाया जाता, मगर आतंकियों ने कुछ समय के बाद इन बच्चों को जब छोड़ा, ये बच्चे वहां से भागे और उसके बाद जम्मू यहाँ पर सेना के जो काफिला जा रहा था उस पर अचानक से आतंकियों ने फायरिंग कर दी और फायरिंग करके उनको निशाना बनाने का प्रयास किया, मगर फॉर्चुनेटली ये रहा कि वहां कोई नुकसान जो है वो सुरक्षा बलों को नहीं उठाना पड़ा। ये तस्वीरें अगर आप देखेंगे, ये तस्वीरें साफ बताती हैं कि किस तरह से इस वक्त सिचुएशन बनी हुई है। तब से लेकर आपको बताऊं कि जैसे ही सेना के काफिले पर हमला हुआ, आतंकी जो है वो वहां पर फंस गए और सेना के अतिरिक्त ट्रूप जो है वो वहां पे पहुंचे। Jammu Kashmir पुलिस और भारतीय सेना जो है वो लगातार जो है इस पूरे इलाके में कॉर्डन लगाकर इस ऑपरेशन को चला रही है। भारी गोलाबारी इस वक्त चल रही है। अभी जो जानकारी है, ये आतंकी जो है मंदिर से भागने का प्रयास कर रहे हैं, मगर सेना और पुलिस ने लगातार इनको घेरा हुआ है और इस चीज को सुनिश्चित किया जा रहा है कि आतंकी यहां से भागने का प्रयास करें तो उनको मार गिराया जाए। मैं कोशिश करता हूं आपको ये लोकेशन आप देखेंगे, ये घने जंगल का जो इलाका है, यहीं घने जंगल के भीतर ये आतंकी जो हैं वो छुपे हुए हैं। इन आतंकियों की संख्या तीन से चार हो सकती है। जो बच्चे, जिन बच्चों को इन्होंने हॉस्टेज बनाया था कुछ समय के लिए, वो बच्चे जो बता रहे हैं उनके मुताबिक ये आतंकी जो हैं इनके पास हथियार हैं और आतंकी जो हैं एक मंदिर की आड़ में छुपे हुए थे। मंदिर के निकलकर भागने का प्रयास जब इन्होंने किया तो सेना ने इन पर जो है वो भारी गोलाबारी की है। बहुत कहीं ना कहीं संजीदा मामला इसलिए बन जाता है क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल के ठीक साथ सटा हुआ ये इलाका और इसके साथ जो है कुछ ही दूरी पर गांव है। ऐसे में सिविलियंस जो है उनको कोई नुकसान ना हो, इस चीज़ को सुनिश्चित करना है और सुरक्षा बल लगातार इस चीज़ को सुनिश्चित कर रहे हैं कि ये आतंकी जो है इस इलाके से भागने ना पाए और इन आतंकियों को जल्द से जल्द मार गिराया जा सके।
बिल्कुल बिल्कुल अजय, जिस तरीके से देखा जाए तो गनीमत ये रही कि यहाँ पर इन छात्रों को कोई नुकसान जो है वो नहीं पहुंचाया गया, लेकिन अगर बात की जाए तो संख्या क्या कुछ है इन आतंकियों की, इन दहशतगर्दों की क्या संख्या बताई जा रही है?
देखिए, जो जानकारी है उसके मुताबिक तीन से चार आतंकी जो हैं ये हो सकते हैं और तीनों के जो तीन से चार आतंकी हैं इनके पास भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद हैं। उसी से निपटने के लिए आप देखेंगे आज Jammu Kashmir पुलिस जो है यहीं मोर्चा संभाले हुए है और इस पूरे इलाके में इस चीज को सुनिश्चित किया जा रहा है कि आतंकी यहाँ से भागे ना, क्योंकि आतंकियों के पास हथियार हैं। आतंकी अगर यहाँ से भागते हैं तो आसपास का जो सिविलियन इलाका है वहां कोई नुकसान की आशंका हो सकती है। और खासतौर पर अगर आपको बताऊं, क्योंकि दूसरी तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल का इलाका है और वहां से अगर आतंकी आए हैं, कौन सा रूट इन्होंने लिया, क्या इनकी मंशा थी, ये कहीं ना कहीं देखना होगा। जिस तरीके से गांदरबल हुआ, वहां पर एक कंस्ट्रक्शन साइट पर लोगों को निशाना बनाया गया। उसके बाद गुलमर्ग में आतंकी जो छुपे हुए थे उन्होंने सेना की काफिले पर हमला किया और उसमें पांच लोगों की शहादत हुई, जिसमें दो पोर्टर भी शामिल थे। इस बार एक बार फिर से सेना की गाड़ियां जो वहां से मूव कर रही थी उनको निशाना बनाकर आतंकियों ने जो कोशिश की है, ये साफ बताता है कि आतंकी जो है वो इसी तरह से इसी पैटर्न पर जो है वो सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो फायरिंग करें और उसके बाद भाग जाएं। मगर इस इस बार आतंकी जो है भागने का प्रयास जो कर रहे थे उनको जो है वो कामयाबी नहीं मिल पाई और सेना और Jammu Kashmir पुलिस ने उनको घेर लिया है। इस वक्त ताबड़तोड़ फायरिंग जो है दोनों के बीच चल रही है। बड़े हथियारों के साथ आतंकी जिस जगह पे छुपे हैं इनको मार गिराने की कवायद जो है वो तेज की गई है। ये बट्टल इलाका आपको बता दूं कि कुछ साल पहले इसी इलाके से घुसपैठ करके कुछ आतंकी आए थे और उन्होंने एक ग्रिफ के कैंप पर हमला किया था, जिसमें आ, कुछ लोग जख्मी हुए थे। एक आ, जो वहां पे ग्रिफ में काम करने वाला एक शख्स था, कर्मी था, उसकी मौत भी हो गई थी। और अब उस चीज़ को दोहराने का जो प्रयास किया गया है उसको कहीं ना कहीं नाकाम करने की पूरी कवायद चल रही है। आतंकी जैसे भी हों, जिस भी संगठन से हो, मगर सुरक्षा बलों का, Jammu Kashmir पुलिस और सेना का कहीं ना कहीं सबसे पहली प्रायोरिटी ये कि जल्द से जल्द बिना किसी नुकसान के इन आतंकियों को मार गिराया जा सके।
बिल्कुल बिल्कुल अजय, जिस तरीके से देखा जा रहा है कि लगातार ये घटनाएं जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, बड़ा सवाल ये है क्योंकि अभी Jammu Kashmir में बड़ा फेरबदल हुआ है, चुनाव के बाद बड़ा फेरबदल हुआ है और हर तरह से बड़ा बदलाव जो है वो Jammu Kashmir में देखा जा रहा है। लगातार अब ये घटनाएं भी जो है वो बढ़ती जा रही हैं। पहले जम्मू को निशाना बनाया हुआ था, लेकिन अब कश्मीर में भी घटनाएं लगातार बढ़ती नजर आई। तो क्या मुख्य कारण है जिसके चलते ये घटनाएं अब बढ़ती जा रही हैं और ये जो दहशतगर्द है वो लगातार सिर उठा रहे हैं?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि दरअसल जो हो रहा है उसके पीछे की मंशा, मैं एक, एक तस्वीर आपको बताने की कोशिश करता हूं। पहले आप देखेंगे सामने आ, सेना की जो गाड़ियां हैं, Jammu Kashmir पुलिस के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं वो मौके पे पहुंच रहे हैं ताकि किसी भी तरीके से इन आतंकी जो, जो यहाँ पे छुपे हुए हैं वो आ, उनको जो है कहीं ना कहीं मार गिराया जा सके जल्द से जल्द। और खासतौर पे आपको बता दूं कि आप देखेंगे ये आतंकी जब इस जंगल से भागने का प्रयास कर रहे हैं, उसके साथ साथ आसमान पर भी, आसमान से भी इस पूरे इलाके पर नजर रखी जा रही है, क्योंकि बेहद जरूरी हो जाता है जंगल के इलाके से आतंकी भागने का अगर प्रयास करें तो उनको कहीं ना कहीं ट्रेस किया जा सके, उनकी जो रिलोकेशन है, जो अलग जगह पर छुपने का प्रयास कर रहे हैं उसको ढूंढ निकाला जा सके। उस चीज को लेकर भी लगातार प्रयास जो है वो सुरक्षा बलों के जारी है। दरअसल जब भी आतंकी इस इलाके में पहुंचते हैं, ऐसे जंगल के इलाके में, तो उनकी कोशिश ये होती है कि वो हमला करें, उसके बाद वहां से भाग जाएं। इसी के पैटर्न पर अगर आप देखें तो पहले डोडा, फिर किश्तवाड़, उसके बाद कठुआ, उधमपुर या फिर पुंछ, राजौरी, ये तमाम वो हमले हैं जिसमें आतंकियों ने गाड़ियों पर हमला किया, वाहनों पर को टारगेट किया और उसके बाद जो है ये आतंकी वहां से भागने में कामयाब रहे। मगर इस बार ये भागे, इस चीज को सुनिश्चित किया जा रहा है कि ये भागने ना पाएं और आ, अगर भागने का प्रयास करें तो इनको जल्द से जल्द न्यूट्रलाइज किया जा सके, इनको मार गिराया जा सके। उसी चीज को लेकर कवायद चल रही है। Jammu Kashmir पुलिस के जवान लगातार यहाँ मोर्चा संभाले हुए हैं। ये सामने अगर आप देखेंगे तो यही वो एक ब्रिज है जिसकी कनेक्टिविटी उस तरफ है और इसी ब्रिज से ये आ, जो है तमाम मोर्चे संभाल कर यहाँ पर Jammu Kashmir पुलिस और सेना जो है वो डटी हुई है। इस चीज़ को सुनिश्चित कर रही है कि कोई भी यहाँ से आगे सिविलियन मूवमेंट जो है वो ना होने पाए और इस चीज़ को सुनिश्चित किया जा रहा है कि किसी भी तरीके से जो है ये जो तमाम इलाका है यहाँ आतंकी जो है वो अगर भागने का प्रयास करें तो उनको रोका जा सके। आप देखेंगे Jammu Kashmir पुलिस की गाड़ियां, सेना की गाड़ियां तमाम इलाके को घेर कर बैठी हुई हैं। सेना के जवान और Jammu Kashmir पुलिस के जवानों ने लगातार मोर्चा संभाला हुआ है और इस चीज को सुनिश्चित किया जा रहा है कि कैसे भी हो इन आतंकियों को मार गिराने में कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी और जल्द से जल्द इन आतंकियों का सफाया जो है वो किया जाएगा। ये तस्वीरें एक्सक्लूसिव तस्वीरें जो हैं ये India News इस वक्त ग्राउंड जीरो से बता रहा है। हम एक लोते चैनल हैं जो इस वक्त इस ग्राउंड जीरो पर बटल में आतंकियों के छुपे, जहां पे आतंकी छुपे हैं, जहां मार गिराने के लिए उनको कवायद चल रही है, उस जगह पर पहुंचे हैं और यहां से एक्सक्लूसिव रिपोर्टिंग कर, रिपोर्टिंग से दिखा रहे हैं कि कैसे ये आतंकी जंगल के इलाकों में छुपकर एक बार फिर सेना को निशाना बनाने की फिराक में थे।
ठीक है, ठीक है अजय, आप नजर बनाए रखिएगा और बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम अपडेट्स के लिए। बढ़ते हैं अब आगे। दिवाली।